हेलो दोस्तो मेरा नाम है अमिर खान और आप देख रहे हो मेरा यूरूप चैनल ये है मोनो सोलर पैनल ये है पोली सोलर पैनल ये दोनों एकी साइज के हैं ये 120 वोट का है और ये 100 वोट का है ठीके और यहाँ पर जो आप देख रहे हो बारिश का मोसम है अब हम इन दोनों के amperes को चेक करेंगे यहाँ पर बिल्कुल भी रोश्णी नहीं है मतलब हलकी पुलकी है लेकिन सूरज की जो रोश्णी होती है वो यहाँ पर हमें देखने को नहीं मिल रही है यहाँ पर monosolar panel है यह वाला यह है solar poly panel जो कि यह है 100 वोट का और यह 120 वोट का तो इन दोनों के जो amperes होते हैं वो हम चेक करेंगे कितने amperes इन में देखने को मिलेगा जाहर बात है यह थोड़ा सा कम होगा यह थोड़ा सा ज्यादा होगा क्योंकि यह monosolar panel है और 120 वोट का है इसके अंदर 20 वोट ज्यादा है और इसके अंदर 20 वोट कम है तो इसे थोड़ा बहुत average लगा लिजिएगा कि कौन सा अच्छा है कौन सा नहीं है चलिए दोस्तों शुरू करते हैं देखते हैं panels तो guys हम चेक करने वाले हैं poly solar panel का amperes तो हम poly solar panel का amperes आपके सामने live test कर रहे हैं ठीक है यहाँ पर 0.21 ampere आ रहा है इसको हम hold कर देंगे इसको हम hold करने के बाद आप खुद देख सकते हैं 0.2 ampere poly panel के आ रहे हैं इसे हम hold से बाहर करते हैं यहाँ पर होए 0 अब हम चेक करने वाले हैं monosolar panel का amperes जो की 120 watt का है और अभी जो हमने चेक किया था वो 100 watt का है यह दोस्तों मैंने लगा दिया है monosolar panel जिसके अंदर 0.2 ampere आ रहे हैं यह देखिए आपके सामने 0.2 है इसे मैं hold कर देता हूँ इस meter को यहाँ से मैं hold करता हूँ और यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसको भी चेक किया यह 120 watt का और यह poly panel है जो की 100 watt का है तो ampere का आप खूद अंदाजा लगा सकते हैं इसमें भी लगबग 2 ampere आ रहे हैं और 120 watt solar panel में mono में 0.2 ampere आ रहे हैं और 100 watt poly crystal line में 0.2 ampere आ रहे हैं तो दोस्तों आप ही अंदाजा लगा लिजी कि कौन सा best है मेरे कहले से यह दोनों ही best है और ज्यादा best होगा वो mono crystal होगा लेकिन poly भी इतना बुरा नहीं होता मतलब poly solar panel भी इतना बुरा नहीं होता जितना हम सोचते हैं यह देखिए आपके सामने बारिश का मोसम है और दोनों पेनल आपके सामने धूब के अंदर ही पड़े हुए है मैंने किया connection poly panel का जिसके अंदर आप खुद देख सकते हैं 0.21 ampere आ रहे हैं यह इसका poly panel है जो की 100 watt का है अब mono का चेक करते हैं मैंने कर दिया यह mono panel का connection जो की 0.21 ampere आ रहे हैं 120 watt का panel है यहाँ पर आप देख सकते हैं बिल्कुल सुबूत के साथ में हैं यानि के solar poly panel हो या mono panel हो दोनों बराबर काम करते हैं हाँ थोड़ी efficiency इसकी थोड़ी ज्यादा होती है इसकी थोड़ी बहुत कम होती है लेकिन बारिश वगरा के मौसमिया कम धूब के अंदर ये बराबर ली तक्रीबन तक्रीबन 99-95% बराबर ही काम करते हैं चलिए दोस्तों information के लिए थैंक यू और आप अगर अच्छे वीडियो लगे है तो इसके लिए comment क्या जो भी ये करना है कर दीजी और बहुत अच्छी वीडियो आने वाली है दोस्तों